की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पस्टिम एशिया से अपना बुर्या बिस्तर समेट रहा है यह रपोट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्रैन सामने आ गया है युद्ध के सबतर दिन बाद बता चल गया है कि खुद इरान ने इस्रेयल और अमेरिका के खलाफ अपनी रणनीती से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलवार क्या होगा, कहां होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेशया में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इस्रेयल जो पाईगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इस्रेयल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि इस्लामिक रिवलुशनली गार्ड, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत छोटी है, इरान का मकसर इस्रेयल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इस्रेयल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरफ फंसते चले चाएं इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल गाजा से शुरू होकर इसरेयल के पडूसी देशों लेबना, सीरिया, इराक और इसरेयल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान गाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंती संगटन हेजबॉला से भी इसरेयल पर हमला करवा रहा है और इसरेयल के दूसरे पडूसी देश, सीरिया में तो खुद एरान मौचोद है उसने वहाँ से इसरेयल को गेर रखा है सीरिया और इजरेल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अरक्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पश्चन एशिया में तानाथ किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरेल के पीछे छोड़ दिया हूथी विद्रोहियों फिलिस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरेल पर मिसाइल पर मिसाइल छोड़े जा रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौझूद लाल सागर को भी जंग का अखाडा बना दिया है वो वहां से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं हूती वी दोह्यों ने कसम खाई है कि जब दक इस्रेयल घाजा में शांत नहीं होगा तब तक لाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा हूती लड़ाके, लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं के खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तोबा कर ली है इस वज़े से एशिया से योरप और योरप से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफरीकी महाद्वीब का लंबा चोड़ा चक्कर लगाना पड़ रहा है जिस सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पड़ने लगा है इसलिए अमेरिका और ब्रिटन जैसे उसके दोस्तों को लाल सागर की बहरेदारी करनी पड़ रही है हूथी विद्रोहियों से लड़ने के लिए उन्हें अपने जंगी जहाज समंदर में उतारने पड़े हैं और एक दिन पहले तो हूथी विद्रोहियों ने ड्रोन से ऐसे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में 15 ड्रोन मार के रहे तो क्या इरान की चाल में फस गए हैं अमेरिका और इज्रेल अमेरिका और इज्रेल अपने ताकत पर हत्यारों और पैसे के दम पर घाजा की जंग लड़ रहे हैं मगर इरान की आयाज जेसी के हैध मेजर जनरल हुसैन सलामी ने तो टू कहा कि पश्चिमेशिया की जंग ना पैसों से जीती जा सकती है ना हत्यारों से उन्होंने अमेरिका पर बेहत दीखा वार किया और पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपज़ा अमेरिका को जीत दिला पाएगा क्या अमेरिका इराक में टिक पाएगा? क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया? या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया? क्या अमेरिका करोणों डॉलर खर्च करके लिबनान या यमन में कुछ हासिल कर पाया? या फिर उसे हार कर मैदान शोड़ना पड़ा? इरान के मेजर जनरल ने अमेरिका पर जो सवाल उठाए वो एहम है अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी मगर दो दशकों में भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पाए तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इसरेल के खिलाफ अपना हत्यार बनाना चाहता है क्या खाजा को इसरेल के लिए अफगानिस्तान बना देगा इरान क्या इरान इस्राइल का वही हश्र करने वाला है जो एराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्योतों के बाद अमेरिका सुपर पावर पन करोबरा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है जैपूर से बड़े कमर आपको बता दे जेज़ेयाम यानि की जल जीवन मिशन में ब्रस्टाचार का महा बड़ा कुलासा हुआ है NJJM की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्टाचार का कुलासा हुआ केजर की थर्ड पाटी इंस्पेक्शन्स के निर्देशों की धज्जिया उड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहे बीच में जैपुर से बड़ी खबर जेजेम में महा भ्रश्चाचार का बड़ा खुलासा किया गया है साप हो गया कि घटिया सामागरी का सामान इस्तमाल किया गया था घटिया सामागरी के पाइप जंक लगे हुए पाइप का इस्तमाल किया गया था लगाता जो जेजेम के कारियों में कई चौकारे वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है डी पी आर में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वाल्टी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुपतान किया गया है जहां सिपोर्टर में भारी आने मताओं का एक कारियों में कई ऐसे एहम खुलासे हुए हैं एक महा भ्रस्टा चार का पॉल अब सामने आ गया है राकेश अब बिल्कुर देखिए जिस तरीके से न्यूच 18 लगातार जल जीवन विसन में भ्रस्टा चार के मामले उजागर करता रहा है उसके बाद राश्टिय जल जीवन मिसन के कारी करवाए गए हैं उन कारियों में बहुत बड़े पैमाने पर भ्रस्टा चार हुआ है यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चोकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के प रुपे का एक अगर पाइप माने हम तो वो उस पाइप की जगे एक डेड़ सो रुपे का पाइप लगाया ग्यार उसकी जांच के बिना ही बुक्तान किये गए साथी जो एक हमेशा डिजाइन और जो अप्रूवल का जो एक कंसप्ट होता है ड्राइंग डिजाइन उसको बि पाइप दोरा किया उन तमाम जिलों में जब जांच की गई तो यह सामने आया है कि रश्टा चार में सिर्फ ठेकदारी सामिल नहीं थे बलकि जलदाए विभाग के उच अधिकारी भी सामिल थे क्योंकि जिस तरीके से भुक्तान किया गया है कारियों का वहां पर थर्ड प पार्टी के लिए मैन पावर ही नहीं था यानि बिना कारियों की गुनवत्ता बिना निर्मान सामगरी की गुनवत्ता की जांच के ही जो अधिकारियों ने ठेकेदारों को दिलों का भुक्तान किया है इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिन फर्मों को ब्लैक लिस्ट होन और उनके साथ उनकी मिली भकत सनलिपता भी सामने आई है जो पाइप लगाए गए है डियाई पाइप और जो एश्टीपी पाइप है उन पाइपों के लिए जो फैक्टरी के दिसा निर्देश थे कि क्या कुछ वहाँ पर होना चीए था कितर की गुनवत्ता मैंटेन करनी पीचे थी वो भी उन फैक्टरियों में नहीं पाई गई तो लगाई गई निर्मान सागरी में तो बिलकुल ही नहीं पाई गई यानि इसका मतलब यह है कि इतना बड़ा बड़े सीमा पर भरस्टाचार और किया गया है और इसलिए जब बारिश या मौसम खराब होता है त तो जीवन लोगों के अस्तिवेस्त हो जाते सरकों पर पानी जल भराव की समस्या आने लगती है बहुत बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारी देने के लिए इस खबर पर तो जेजिया में महाप्रस्टाचार का महाकुलासा हुआ है नैशनल यानि की केंद्र जल मिशन ने